बचपन से ही आप स्कूल में ये बात पढ़ते आ रहे होंगे कि हमारी ये जो हवा है उसमें 78 प्रतिशत nitrogen है, 21 प्रतिशत ऑक्सीजन है, 0.093 परसेंट आर्गन और 0.04 परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड है। बाकी के बची हुई चीज़ों में वाटर वेपर यानी वाष्प है। अगर आपने ये ध्यान दिया है तो ये बात आपके लिए बहुत ही ज़्यादा विचारणीय होगा कि जिस हवा को हम अपने सांस के ज़रिए शरीर के अंदर ले जा रहे हैं, जिस हवा में 78 प्रतिशत nitrogen है, आखिर उस nitrogen का हमारे शरीर के अंदर क्या होता है? केवल ऑक्सीजन ही हमारे शरीर के अंदर क्यों अब्जॉर्ब होती है? है ना एकदम इंटरेस्टिंग बात। चलिए इस वीडियो में हम आपको यही बात बताते हैं। अब देखिए, ये जो हवा हम अपने अंदर इनहेल करते हैं उसमें 78 प्रतिशत nitrogen, 21 प्रतिशत ऑक्सीजन और 0.04 परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड और कुछ इनर्ट गैसेस भी हम अपने अंदर इनहेल करते हैं वाटर वेपर के साथ। पर हम कितना ज़्यादा वाटर वेपर अपने अंदर इनहेल करेंगे ये डिपेंड करता है कि जिस वातावरण में हम रह रहे हैं, जहां पर हम ऑक्सीजन ले रहे हैं, वहां की ह्यूमिडिटी कितनी है और हम कितना ज़्यादा वाटर वेपर एक्सहेल्ड करेंगे ये भी आपके भौगोलिक परिस्थिति पर ही निर्भर करेगा। अब जब हम अपने अंदर एयर इनहेल कर लेते हैं उसके बाद होता यह है कि सबसे पहले तो ऑक्सीजन हमारे हीमोग्लोबिन से बाइंड होकर पूरे शरीर भर में ट्रांसपोर्ट हो जाती है। वो कैसे? दरअसल हमारे फेफड़ों के अंदर जो एल्वियोलाई होता है उनसे जुड़े रहते हैं ब्लड कैपिलरी, जहां से ऑक्सीजन के प्रेशर के कारण ये ऑक्सीजन हमारे ब्लड में पुश हो जाती है और ब्लड में जाकर घुल जाती है। थोड़ा सा ब्लड प्लाज्मा में और बहुत सारा हमारे हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड हो जाती है ये ऑक्सीजन। लगभग संतानवे प्रतिशत ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ ही बाइंड होती है और ब्लड के जरिए ऑक्सीजन पूरे शरीर भर में फैल जाता है। जैसे ही ऑक्सीजन सेल में पहुंचता है वहां पर यह हमारे इस सेल में मौजूद जो हमें भोजन से प्राप्त हुआ है ग्लूकोज, उसके साथ क्रिया करके एनर्जी बनाता है और बाई प्रोडक्ट के रूप में वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज के ऑक्सीडाइजेशन से निकलता है। देखिए, हमारे शरीर को मेनली ऑक्सीजन की ही आवश्यकता होती है क्योंकि ऑक्सीजन ही ग्लूकोज का ऑक्सीडाइजेशन करके एनर्जी बनाता है, जिसके कारण से हमारे शरीर में जो बेसिक मेटाबॉलिक क्रियाएं होती हैं वो आसानी से हो पाती हैं। अब देखिए, जो nitrogen हम इनहेल करते हैं लगभग 78 प्रतिशत जितना भी हम एयर लेते हैं उसमें से, वो nitrogen गैस दरअसल एक अक्रिय गैस होती है यानी इनर्ट गैस होती है। वो किसी भी मॉलिक्यूल के साथ कोई रिएक्शन नहीं करता है। जो nitrogen हम इनहेल करते हैं अपने respiration में, दरअसल वो बिना कुछ किए ही हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड हम इनहेल करते हैं असल में उसकी मात्रा बहुत ही थोड़ी होती है हमारे इनहेल्ड एयर में, इसीलिए ये हमारे बॉडी को बहुत ज़्यादा नुकसान तो नहीं पहुंचाता है। अगर हायर कॉन्सेंट्रेशन में हम CO2 इनहेल कर लें तो फिर हमारे बॉडी को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा सकता है ये कार्बन डाइऑक्साइड। पर नॉर्मली जो हम CO2 इनहेल करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा केवल और केवल 0.04% ही होता है। ओवरऑल देखें तो जो एयर हम इनहेल कर रहे हैं उसमें ऑक्सीजन और nitrogen प्राइमरी हैं और बहुत थोड़ी मात्रा में अदर गैसेस हैं, जिसमें से अधिकतम तो इनर्ट गैसेस हैं यानी अक्रिय गैसेस। अब देखिए, इनहेल करने के बाद जो एयर हमारे अंदर प्रोसेस होकर बाहर एक्सहेल हो रही है, यानी जो बाहर निकल रही है हमारे नाक से, उसके कॉम्पोजिशन में थोड़ा चेंज आता है और वो चेंज होता है हमारे सेल में ऑक्सीजन के रिएक्शन की वजह से, जिसे सेल्यूलर respiration कहते हैं। ऑक्सीजन का ग्लूकोज के साथ क्रिया करने पर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है, जिसमें खूब सारी एनर्जी बनती है और ये जो बाई प्रोडक्ट बनता है ग्लूकोज के ऑक्सीडाइजेशन से, इस वेस्ट प्रोडक्ट को हमारे शरीर से बाहर भी निकलना होता है। तो होता यह है कि ये वेस्ट प्रोडक्ट ब्लड के जरिए बाहर निकलता है हमारे शरीर से। वाटर तो यूरिनेशन से बाहर निकल जाता है और जो गैसेज हैं कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, वो ब्लड में घुलकर हमारे फेफड़ों में आती है और नाक के जरिए शरीर से बाहर निकल जाती है। देखिए, एक्सहेल्ड एयर का कॉम्पोजिशन क्या-क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि nitrogen जैसे इनहेल्ड होता है वैसा ही एक्सहेल्ड भी हो जाता है, यानी 78% nitrogen ही हमारे श्वास के जरिए बाहर निकल जाती है। 16% ऑक्सीजन हमारे शरीर से बाहर निकलता है, 4 से 5% कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर से बाहर निकलता है और बाकी बचे हुए चीज में वाटर वेपर और कुछ इनर्ट गैसेस भी होती हैं। आप ध्यान दिए होंगे कि हम 21% ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, 16% एक्सहेल करते हैं, मतलब 5% ऑक्सीजन हमारी बॉडी कंज्यूम कर लेती है और बाकी की बची हुई ऑक्सीजन तो हम तुरंत ही एक्सहेल करके फ्रेश ऑक्सीजन दोबारा से हमारा शरीर प्राप्त करता है, दोबारा से सेल्यूलर respiration के लिए, और हमारी बॉडी लगातार एनर्जी प्रोड्यूस करती रहती है, हमारा शरीर सुचारू रूप से चलता रहता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताना। कुछ नया जाने हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना।